C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये है अध्याय सोलह, संख्याओं के साथ खेलना। पृष्ठ संख्या दो सौ सड़सठ। सोलह दशमलव पाँच, विभाज्यता की जाँच। कक्षा छह में आप यह पढ़ चुके हैं कि निम्नलिखित भाजकों से किस प्रकार विभाज्यता यानी डिविजिबिलिटी की जाँच की जाती है। दस, पाँच, दो, तीन, छः, चार, आठ, नौ, ग्यारह। आपको इनकी जाँच करने के नियम सरल लगे होंगे, परंतु साथ ही आपने यह भी आश्चर्य किया होगा कि ये किस प्रकार कार्य करते हैं। अब हम इस अध्याय में इनके क्यों वाले पहलू पर चर्चा करेंगे। सोलह दशमलव पाँच दशमलव एक, दस द्वारा विभाज्यता। यह निश्चय ही सभी में से सबसे सरल जाँच है। हम पहले दस के कुछ गुणजों को समझते हैं। दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ इत्यादि। इसके साथ दस के कुछ अगुणजों यानी नॉन मल्टीपल्स को समझिए। तेरह, सत्ताईस, बत्तीस, अड़तालीस, पचपन, उनहत्तर। इन संख्याओं से हमें यह पता चलता है कि ऐसी संख्याएँ जिनकी इकाई का अंक शून्य है, दस के गुणज हैं तथा वे संख्याएँ जिनकी इकाई का अंक शून्य नहीं है, दस के गुणज नहीं हैं। इससे हमें दस द्वारा विभाज्यता की जाँच का एक नियम प्राप्त होता है। निस्संदेह हमें केवल जाँच का नियम देकर ही नहीं रुक जाना चाहिए। हमें यह भी स्पष्ट करना चाहिए कि यह जाँच का नियम किस तरह कार्य करता है। ऐसा करना कठिन नहीं है। हमें केवल स्थानीय मान यानी प्लेस वैल्यू के नियमों को याद रखना है। कोई संख्या रिक्त स्थान CBA लीजिए। यह निम्नलिखित संख्या का संक्षिप्त रूप है। रिक्त स्थान जमा सौ सी जमा दस बी जमा ए। यहाँ ए इकाई का अंक है, बी दहाई का अंक है, सी सैकड़े का अंक है इत्यादि। यहाँ तीन बिंदु यानी रिक्त स्थान ये दर्शाते हैं कि सी के बाईं ओर और अंक हो सकते हैं, क्योंकि 10, 100 इत्यादि 10 से विभाज्य हैं, इसलिए 10 बी, 100 सी इत्यादि भी 10 से विभाज्य होंगे। जहाँ तक संख्या ए का प्रश्न है, यदि दी हुई संख्या 10 से विभाज्य है तो a को भी 10 से विभाज्य होना चाहिए। यह तभी संभव है जब a बराबर शून्य है। अतः कोई संख्या 10 से विभाज्य होती है यदि उसका इकाई के स्थान पर शून्य है। सोलह दशमलव पाँच दशमलव दो, पाँच से विभाज्यता। पाँच के गुणजों को समझिए। पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, पचास इत्यादि। हम समझते हैं कि इकाई के अंक पाँच और शून्य एक संख्या छोड़कर आ रहे हैं तथा इनके अतिरिक्त इकाई के स्थान पर कोई अन्य अंक नहीं आ रहा है। अतः हमें पाँच द्वारा विभाज्यता का यह नियम प्राप्त होता है। यदि किसी संख्या की इकाई का अंक पाँच या शून्य है तो वह संख्या पाँच से विभाज्य होती है। आइए इस नियम को स्पष्ट करें। किसी संख्या रिक्त स्थान सी बी ए को इस प्रकार लिखा जा सकता है। रिक्त स्थान जमा सौ सी जमा दस बी जमा ए। चूंकि दस, सौ इत्यादि दस से विभाज्य हैं, इसलिए दस बी, सौ बी इत्यादि भी दस से विभाज्य होंगे तथा यही बाद में पाँच से भी विभाज्य होंगे, क्योंकि दस बराबर है पाँच गुणा दो। जहां तक संख्या ए का प्रश्न है, यदि संख्या पाँच से विभाज्य है तो इसे भी पाँच से विभाज्य होना चाहिए। अतः ए को या तो शून्य या पाँच होना चाहिए। पृष्ठ संख्या दो सौ अड़सठ। प्रयास कीजिए। पहला प्रश्न आपकी सहायता के लिए किया हुआ है। एक, यदि विभाजन n भाग पाँच से शेषफल तीन प्राप्त होता है तो n की इकाई का अंक क्या हो सकता है? इकाई के अंक को पाँच से भाग देने पर शेषफल तीन आना चाहिए, अतः इकाई का अंक तीन या आठ होगा। दो, यदि विभाजन n भाग पाँच से शेषफल एक प्राप्त होता है तो n की इकाई का अंक क्या हो सकता है? तीन, यदि विभाजन n भाग पाँच से शेषफल चार प्राप्त होता है तो n की इकाई का अंक क्या हो सकता है? सोलह दशमलव पाँच दशमलव तीन, दो से विभाज्यता। ये सभी सम संख्याएँ हैं। दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस इत्यादि। तथा ये विषम संख्याएँ हैं। एक, तीन, पाँच, सात, नौ, ग्यारह, तेरह, पंद्रह, सत्रह, उन्नीस, इक्कीस इत्यादि।
हम समझते हैं कि एक प्राकृत संख्या सम होती है यदि इसकी इकाई का अंक हो दो, चार, छह, आठ या शून्य। एक संख्या विषम होती है यदि इसकी इकाई का अंक हो एक, तीन, पाँच, सात या नौ। कक्षा छह में सीखे गए दो की विभाज्यता की जाँच के नियम को याद कीजिए। यह नियम इस प्रकार है। यदि किसी संख्या की इकाई का अंक शून्य, दो, चार, छह या आठ हो तो वह संख्या दो से विभाज्य होती है। इसके लिए स्पष्टीकरण इस प्रकार है। किसी भी संख्या रिक्त स्थान सी बी ए को रिक्त स्थान जमा सौ सी जमा दस बी जमा ए के रूप में लिखा जा सकता है। इसके पहले दो पद सौ सी और दस बी संख्या दो से विभाज्य हैं, क्योंकि सौ और दस संख्या दो से विभाज्य हैं। जहाँ तक ए का प्रश्न है, यदि दी हुई संख्या दो से विभाज्य है तो इसे भी दो से विभाज्य होना चाहिए। यह तभी संभव है जब ए बराबर है शून्य, दो, चार, छह या आठ हो। प्रयास कीजिए। पहला प्रश्न आपकी सहायता के लिए किया हुआ है। एक, यदि विभाजन n भाग दो से शेषफल एक प्राप्त होता है तो n की इकाई का अंक क्या हो सकता है? N विषम है, इसलिए इसकी इकाई का अंक विषम होगा, अतः n की इकाई का अंक एक, तीन, पाँच, सात या नौ होगा। दो, यदि विभाजन n भाग दो से कोई शेष प्राप्त नहीं होता, अर्थात शेषफल शून्य है, तो n की इकाई का अंक क्या हो सकता है? तीन, मान लीजिए कि विभाजन n भाग पाँच से शेषफल चार और विभाजन n भाग दो से शेषफल एक प्राप्त होता है। N की इकाई का अंक क्या होना चाहिए? पृष्ठ संख्या दो सौ उनहत्तर, सोलह दशमलव पाँच दशमलव चार, नौ और तीन से विभाज्यता। अब तक ज्ञात किए गए विभाज्यता की जाँच के तीन नियमों को ध्यानपूर्वक समझिए, जो 10, 5 और 2 के विभाजन की जाँच के लिए थे। हम इनमें एक समान बात समझ रहे हैं। इनमें दी हुई संख्या की केवल इकाई के अंक का ही प्रयोग होता है तथा अन्य अंकों से इन पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता।
इस प्रकार विभाज्यता का निर्णय केवल इकाई के अंक से ही हो जाता है। 10, 5 और 2 संख्या के भाजक यानी डिवीजन हैं, जो हमारी स्थानीय मान पद्धति में एक महत्वपूर्ण संख्या है। परंतु 9 से विभाज्यता की जांच में ये नियम नहीं चलेंगे। आइए कोई संख्या मान लीजिए 3573 लें। इसका प्रसारित रूप तीन गुणा हजार जमा पाँच गुणा सौ जमा सात गुणा दस जमा तीन है। इसे इस प्रकार भी लिख सकते हैं। तीन गुणा कोष्ठक में नौ सौ निन्यानवे जमा एक जमा पाँच गुणा कोष्ठक में निन्यानवे जमा एक जमा सात गुणा कोष्ठक में नौ जमा एक जमा तीन बराबर है तीन गुणा नौ सौ निन्यानवे जमा पाँच गुणा निन्यानवे जमा सात गुणा नौ जमा कोष्ठक में तीन जमा पाँच जमा सात जमा तीन। यह पंक्ति एक है। हम समझते हैं कि संख्या नौ या तीन से तभी विभाज्य होगी यदि कोष्ठक में तीन जमा पाँच जमा सात जमा तीन संख्या नौ या तीन से विभाज्य हो। हम समझते हैं कि कोष्ठक में तीन जमा पाँच जमा सात जमा तीन बराबर है अट्ठारह, संख्या नौ से विभाज्य है और तीन से सभी विभाज्य है। अतः संख्या तीन हजार पाँच सौ तिहत्तर संख्याओं नौ और तीन दोनों से विभाज्य है। आइए अब संख्या तीन हजार पाँच सौ छिहत्तर पर विचार करें। ऊपर की ही तरह हम प्राप्त करते हैं तीन हजार पाँच सौ छिहत्तर बराबर है तीन गुणा हजार जमा पाँच गुणा सौ जमा सात गुणा दस जमा छः बराबर है तीन गुणा नौ सौ निन्यानवे जमा पाँच गुणा निन्यानवे जमा सात गुणा नौ जमा कोष्ठक में तीन जमा पाँच जमा सात जमा छः। क्योंकि कोष्ठक में तीन जमा पाँच जमा सात जमा छः बराबर है इक्कीस, नौ से विभाज्य नहीं है, परंतु तीन से विभाज्य है, इसलिए तीन हजार पाँच सौ छिहत्तर संख्या नौ से विभाज्य नहीं है, परंतु यह तीन से विभाज्य है, अतः एक। एक संख्या n संख्या नौ से विभाज्य होती है यदि इसके अंकों का योग नौ से विभाज्य हो।
अन्यथा ये नौ से विभाज्य नहीं होती है। दो, एक संख्या n संख्या तीन से विभाज्य होती है, यदि इसके अंकों का योग तीन से विभाज्य हो, अन्यथा यह तीन से विभाज्य नहीं होगी। यदि संख्या सी बी ए है तो सौ सी जमा दस बी जमा ए बराबर है निन्यानवे सी जमा नौ बी जमा कोष्ठक में ए जमा बी जमा सी बराबर है नौ कोष्ठक में ग्यारह सी जमा बी जमा कोष्ठक में ए जमा बी जमा सी। इस बात पर गौर कीजिए कि नौ कोष्ठक में ग्यारह सी जमा बी तीन और नौ से विभाज्य है। अतः नौ या तीन की विभाज्यता तभी संभव है जब कोष्ठक में एक गुणा बी गुणा सी नौ या तीन से विभाज्य हो। उदाहरण चार, दो करोड़ चौदह लाख छत्तीस हजार पाँच सौ सतासी की नौ से विभाज्यता की जाँच कीजिए। हल, दो करोड़ चौदह लाख छत्तीस हजार पाँच सौ सतासी के अंकों का योग बराबर है दो जमा एक जमा चार जमा तीन जमा छः जमा पाँच जमा आठ जमा सात बराबर है छत्तीस। यह योग नौ से विभाज्य है। छत्तीस भाग नौ बराबर है चार। पृष्ठ संख्या दो सौ सत्तर। अतः हम यह निष्कर्ष निकालते हैं कि दो करोड़ चौदह लाख छत्तीस हजार पाँच सौ सतासी संख्या नौ से विभाज्य है। हम दोबारा जाँच भी कर सकते हैं। दो करोड़ चौदह लाख छत्तीस हजार पाँच सौ सतासी भाग नौ बराबर है तेईस लाख इक्यासी हजार आठ सौ तिरतालीस विभाज्य पूर्ण है। उदाहरण पाँच, एक लाख बावन हजार आठ सौ पचहत्तर की संख्या नौ से विभाज्यता की जाँच कीजिए। हल, एक लाख बावन हजार आठ सौ पचहत्तर के अंकों का योग एक जमा पाँच जमा दो जमा आठ जमा सात जमा पाँच बराबर है अट्ठाईस। यह संख्या नौ से विभाज्य नहीं है। हम निष्कर्ष निकालते हैं कि एक लाख बावन हजार आठ सौ पचहत्तर संख्या नौ से विभाज्य नहीं है। प्रयास कीजिए, निम्नलिखित संख्याओं की नौ से विभाज्यता की जाँच कीजिए। एक, एक सौ आठ, दो, छह सौ सोलह, तीन, दो सौ चौरानवे, चार, चार सौ बत्तीस, पाँच, नौ सौ सत्ताईस।
उदाहरण छह, यदि तीन अंकों की संख्या 24x 9 से विभाज्य है तो x का मान क्या है? हल, क्योंकि 24x संख्या 9 से विभाज्य है, इसलिए इसके अंकों का योग 2 जमा चार जमा x 9 से विभाज्य होना चाहिए, अर्थात 6 जमा x a से विभाज्य होना चाहिए। यह तभी संभव है जब 6 जमा x या तो 9 हो या 18 हो, क्योंकि x एक अंक है, इसलिए 6 जमा x बराबर है 9 होगा, अतः x बराबर है 3। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। एक, आप समझ चुके हैं कि साढ़े चार सौ दस से विभाज्य है, यह दो और पांच से भी विभाज्य है, जो दस के गुणनखंड हैं। इसी प्रकार संख्या 135 9 से विभाज्य है, यह तीन से भी विभाज्य है, जो 9 का एक गुणनखंड है। क्या आप कह सकते हैं कि यदि कोई संख्या किसी संख्या m से विभाज्य हो तो वह m के प्रत्येक गुणनखंड से भी विभाज्य होगी? दो, एक एक तीन अंकों की संख्या ए बी सी को सौ ए जमा दस बी जमा सी के रूप में लिखिए। अब सौ ए जमा दस बी जमा सी बराबर है निन्यानवे ए जमा ग्यारह बी जमा कोष्ठक में ए घटा बी जमा सी बराबर है ग्यारह कोष्ठक में नौ ए जमा बी जमा कोष्ठक में ए घटा बी जमा सी। यदि संख्या ए बी सी ग्यारह से विभाज्य है तो आप कोष्ठक में ए घटा बी जमा सी के बारे में क्या कह सकते हैं? क्या यह आवश्यक है कि कोष्ठक में ए जमा सी घटा बी ग्यारह से विभाज्य हो? दो, एक चार अंकों की संख्या ए बी सी डी को इस प्रकार लिखिए, हजार ए जमा सौ बी जमा दस सी जमा डी बराबर है कोष्ठक में एक हजार एक ए जमा निन्यानवे बी जमा ग्यारह सी घटा कोष्ठक में ए घटा बी जमा सी घटा डी बराबर है ग्यारह कोष्ठक में इक्यानवे ए जमा नौ बी जमा सी जमा कोष्ठक प्रारंभ कोष्ठक में बी जमा डी घटा कोष्ठक में ए जमा सी कोष्ठक अंत। पृष्ठ संख्या 271।
यदि संख्या ए बी सी डी ग्यारह से विभाज्य है तो कोष्ठक में बी जमा डी घटा कोष्ठक में ए जमा सी के बारे में आप क्या कह सकते हैं? तीन, उपरोक्त एक और दो से क्या आप कह सकते हैं कि कोई संख्या 11 से विभाज्य होगी यदि इसके विषम स्थानों के अंकों के योग और सम स्थानों के अंकों के योग का अंतर 11 से विभाज्य होगा? उदाहरण सात, इक्कीस लाख छियालीस हजार पाँच सौ सतासी की तीन से विभाज्यता की जाँच कीजिए। हल, इक्कीस लाख छियालीस हजार पाँच सौ सतासी के अंकों का योग दो जमा एक जमा चार जमा छः जमा पाँच जमा आठ जमा सात बराबर है तैंतीस, जो स्पष्टतः तीन से विभाज्य है। तैंतीस भाग तीन बराबर है ग्यारह। अतः हम निष्कर्ष निकालते हैं कि इक्कीस लाख छियालीस हजार पाँच सौ सतासी संख्या तीन से विभाज्य है। उदाहरण आठ, पंद्रह हजार दो सौ सतासी की तीन से विभाज्यता की जाँच कीजिए। हल, पंद्रह हजार दो सौ सतासी के अंकों का योग बराबर है एक जमा पाँच जमा दो जमा आठ जमा सात बराबर है तेईस। यह तीन से विभाज्य नहीं है। हम निष्कर्ष निकालते हैं कि पंद्रह हजार दो सौ सतासी संख्या तीन से विभाज्य नहीं है। प्रयास कीजिए, निम्नलिखित संख्याओं की तीन से विभाज्यता की जाँच कीजिए। एक एक सौ आठ, दो छह सौ सोलह, तीन दो सौ चौरानवे, चार चार सौ बत्तीस, पाँच नौ सौ सत्ताईस। प्रश्नावली सोलह दशमलव दो, एक। यदि दो एक वाई पाँच नौ का एक गुणज है, जहाँ y एक अंक है, तो y का मान क्या है? दो, यदि तीन एक z पाँच नौ का एक गुणज है, जहाँ z एक अंक है, तो z का मान क्या है? आप समझेंगे कि इसके दो उत्तर हैं। ऐसा क्यों है? तीन, यदि 24x तीन का एक गुणज है, जहाँ x एक अंक है, तो x का मान क्या है? क्योंकि 24x तीन का एक गुणज है, इसलिए इसके अंकों का योग 6 जमा x तीन का एक गुणज है, अर्थात 6 जमा x निम्नलिखित में कोई एक संख्या होगी। शून्य, तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह, अट्ठारह इत्यादि।
परंतु चूँकि x एक अंक है, इसलिए 6 जमा x बराबर है 6 या 6 जमा x बराबर है 9 या 6 जमा x बराबर है 12 या 6 जमा x बराबर है 15 हो सकता है। अतः x बराबर है शून्य या तीन या छह या नौ हो सकता है। इसलिए x का मान इन चारों विभिन्न मानों में से कोई एक हो सकता है। चार, यदि तीन एक z पाँच तीन का एक गुणज है, जहाँ z एक अंक है तो z का मान क्या हो सकता है? पृष्ठ संख्या दो सौ बहत्तर, हमने क्या चर्चा की? एक, संख्याओं को व्यापक रूप में लिखा जा सकता है। इस प्रकार दो अंकों की संख्या ए बी को 10a जमा बी लिखा जा सकता है। दो, संख्याओं के व्यापक रूप पहेलियों या संख्या खेलों को हल करने में सहायक होते हैं। तीन, संख्याओं की 10, 5, 2, 9 या तीन द्वारा विभाज्यता की तर्कसंगतता प्रदान की जा सकती है यदि उन्हें व्यापक रूप में लिखा जाए। यह पाठ यहीं समाप्त होता है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.